हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ लेके आए हैं एक नई recipe जो है बैंगन का भरता। वैसे बेसिकली बैंगन कोई खाना नहीं चाहता, बहुत कम लोगों को पसंद होता है। तो यहाँ पे हम बैंगन का भरता बनाएँगे जो बच्चे भी एकदम चट कर जाएँगे और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आइए जानते हैं हम इसको कैसे बनाते हैं। यहाँ पे हमने लिए हैं बैंगन। बैंगन हमने यहाँ पे ज़्यादा नहीं, बस हम एक जने के लायक बनाएँगे क्योंकि हमें एक कटोरी बनाना है। तो यहाँ पे हमने डेढ़ बैंगन मान लो, एक छोटा एक बड़ा, हमने दो बैंगन लिए थे। तो सबसे पहले हम बैंगन के आगे के पार्ट को काट देंगे और हमें इसको डायरेक्ट ही नहीं भूनना। कई बार दिखाते हैं कि इसको बिना काटे हुए भून देते हैं, बट मैं ऐसा कभी नहीं करती। मैं इसको हमेशा काट के ही बनाती हूँ। काट के इसलिए बनाती हूँ कि कभी-कभी क्या होता है कि बैंगन अंदर से ख़राब निकल आता है और ये हमें दिखाई नहीं देता। तो काट के बनाने से इसके बहुत फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो हमें अंदर की ख़राबी नज़र आ जाती है और बैंगन भी हमारा जल्दी पक जाता है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, एक कढ़ाई में यहाँ पे हमने बैंगन काट लिए, तो अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पे हमने लगभग दो से तीन चम्मच के करीब तेल डाला था, उसको हल्का गर्म करा। उसके बाद हमने बैंगन लिया और बैंगन के जो पीसेस हमने काटे थे वो हम कढ़ाई में डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो बैंगन है वो बहुत अच्छे से भुन जाएगा और ये कढ़ाई की तली में भी नहीं लगेगा। और स्लो गैस पे इसको उलट पुलट करके बीच बीच में हम ढकते भी जाएँगे और इसको उलट पुलट करते जाएँगे और इसे अच्छे से गलने तक इसको भूनेंगे। तो जैसे हम पकौड़े वगैरह बनाते हैं, हम उसी तरह से इसको भूनना है। तो और ये देखो हम यहाँ उलट पुलट करते जा रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपकी कढ़ाई थोड़ी हल्की है तले से और बैंगन आपका लग रहा है जलने जैसी लग रही है स्मेल, तो आप इसमें पानी के छींटे भी मार सकते हैं। इससे कोई वो नहीं है, ज़्यादा पानी ना डाला, बस छींटे ही मारा। तो यहाँ पे हमने ऐसे ही पकाया था सिर्फ तेल में, बीच बीच में मैं इसको ढक के पकाती गई। तो देखो ये बैंगन हमारा कितना अच्छा भुन के तैयार हुआ है और इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही थी। तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हमने लिए थे यहाँ पे बैंगन में टमाटर, तो टमाटर को भी हमने गैस के ऊपर रख करके इसको भी अच्छे से भून लिया था। एक फोक की सहायता से घुमाती गई घुमाती गई और उसको अच्छे से भून लिया। तो बैंग ये टमाटर देखो हमारे अच्छे से भुन गए। उसके बाद हमारे तब तक हमारे ये बैंगन हो रहे थे ठंडे, पर अच्छे से ठंडे नहीं हो पाए थे, बहुत गर्म थे। इसको छीलते हुए ही पता चल रहा है कि ये गर्म है। और उसको छीलने के लिए मैंने एक फोक की सहायता से इसको छीला। तो ये देखो हमने इस तरह से इसको पकड़ा, इसका छिलका, और इसको फोक की सहायता से हम हटा रहे हैं ताकि मेरा हाथ ना जले और बैंगन भी अच्छे से छिल जाए। और इस तरह से अगर हम बैंगन का भरता बनाते हैं तो खाने में एकदम टेस्टी बनता है। और जब हमने ये खाया तो वास्तव में बहुत ही अच्छा बना था। और बनाते टाइम जब आधे से ज़्यादा बन चुका होता है, मसाले भुनने होते हैं, तभी वो मन कर रहा था खाने का, पर ये बहुत अच्छा बना था। तो मैं यहाँ पे बैंगन के सारे छिलके हटा दूँगी इस तरह से। इसको आपको पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती और आप इसके अंदर की गंदगी को भी पहचान लेते हैं, कहीं कीड़े वीड़े ना हो, इसको वो भी दिख जाता है। इसलिए हम बैंगन का भरता बनाते टाइम कोशिश कीजिए कि वो काट करके ही ऐसे ही इस तरह ही भूनें। डायरेक्ट एकदम गैस पे चीरा लगा के भूनने से क्या होता है कि बैंगन अंदर से पता नहीं चलता कैसा है। तो ये देखो मैंने बहुत सावधानी से इसको छिलके को हटा हटा के एक तरफ़ को रखती गई। तो यहाँ पे हमारे ये लगभग बैंगन के सारा छिलका हमने अलग कर लिया था। तो एक बार हम आपको दिखाना चाहेंगे, यहाँ पे हमारे सारे बैंगन के छिलके अलग हो चुके हैं। तो ये देखो कितना अच्छे से पक चुका था। अब हमने ये टमाटर पकाए थे, उसका भी छिलका हम इस तरह से ही हटाएँगे। कई बार क्या होता है कि कुछ लोग जल्दी जल्दी क्या करते हैं, पकाने के बाद उसको पानी में डाल देते हैं कि ये छिलका जल्दी से हट जाए। बट पानी में डाल के इसका छिलका नहीं हटाना है, अपने हाथों से ही हटाना है। फिंगर की सहायता से इसकी स्किन जल्दी से निकल जाती है और पकने के बाद तो ये एकदम अलग ही सी रहती है। बस थोड़ा सा पकड़ के अलग करना होता है। तो यहाँ पे हमने जितने भी टमाटर लिए थे, उन टमाटर की चार टमाटर थे तो चारों टमाटर की हमने यहाँ पे छील लिया है। और टमाटर हमने थोड़ा सा रेड रेड लिए थे मतलब लाल कलर के, जो थोड़े से खट्टे मीठे होते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे टमाटर को मैश करके रख लिया था पहले से ही और उसके बाद हमने बैंगन को लिया, बैंगन को भी बहुत अच्छे से हाथ की सहायता से ही मैश कर लिया। उसके बाद हमने एक कढ़ाई में डाला तेल तेल में मैंने हींग और जीरा डाल दिया, वो मैं आपको वीडियो में रिकॉर्ड करना एकदम से मैं भूल गई। और उसके बाद हमने इसमें डाल दी हरी मिर्च और प्याज। इसको अच्छे से हमने भूना। इस, इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, जैसे कि कभी कभी एकदम डार्क कलर में नहीं लाना है, बस ट्रांसपेरेंट कलर होना चाहिए प्याज का। इससे हमारी प्याज की एकदम मिठास सी बनी रहती है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे लगभग हमारी प्याज इतनी ही भुन गई थी, इतनी भुननी थी, उसमें हमने फिर डाला हल्दी पाउडर एक चम्मच के आसपास, उसके बाद हमने धनिया पाउडर एक फुल चम्मच डाला और उसके बाद हमने थोड़ी सी डाली थी इसमें लाल मिर्च, क्योंकि मुझे तीखा ज़्यादा नहीं करना था। और ये सब डालने के बाद इसमें हमने डाल दिए बैंगन बैंगन और टमाटर का जो हमने मिक्सचर तैयार करा था फेंट के वो। अब हम यहाँ पे हमने थोड़ा सा हरा धनिया डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है।
अब हम इसमें थोड़ा सा स्वाद और बढ़ाने के लिए सबसे ख़ास बात होती है देसी घी की। देसी घी से क्या होता है कि जो हमारा बैंगन का भरता होता है वो एकदम खुल के आता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी जब भी बैंगन का भरता बनाएँ तो एक बार देसी घी ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मेरा बैंगन का भरता बन के हो गया था तैयार। और इसमें आप और भी खट्टा करना चाहते हैं तो इसमें अमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं, बट मैंने अमचूर पाउडर नहीं डाला था। उसके बाद इसमें आप धनिया से गार्निश करें, बस आपका बैंगन का भरता बन के तैयार है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.